Student, welcome to this video. कक्षा 9vi गणित के लिए अर्धवार्षिक पेपर हम देख रहे थे और मैंने आपको इसके पिछले दो वीडियोस और बता दिए हैं जिसमें मैंने जितने प्रश्न बता दिए हैं उसके आगे के अब मैं दिखाने वाला हूं इस वीडियो में। ठीक है, आगे के सॉल्व करेंगे। ठीक है, कक्षा 9vi ganit ardhvarshik paper solution का ये पार्ट थ्री होने वाला है। ठीक है, पार्ट थ्री, part 1 और टू का डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा। ठीक है, एंड स्क्रीन में भी लास्ट में भी आपको वीडियो दिख जाएंगे। ठीक है, उसके थ्रू आप देख सकते हैं। सही विकल्प का चयन कीजिए, ये सही विकल्प है, मैंने आपको पार्ट फर्स्ट में सॉल्व करा दिए हैं। पार्ट फर्स्ट आप टेलीग्राम चैनल पे जाके देख सकते हैं। ठीक है, उसके बाद देखिए यहाँ पर सभी प्रश्न हो जाते हैं हमारे ये रिक्त स्थान, और मैंने ये आंसर बता दिए हैं आपको पार्ट फर्स्ट के वीडियो में, तो वहाँ से आप पार्ट फर्स्ट का वीडियो देख सकते हैं। ठीक है, इस प्रकार से आपका पूरा पेपर रहने वाला है ये। ठीक है, ठीक है, सभी जिलों के जो पेपर हैं वो अलग अलग आ रहे हैं, इसलिए आप क्या करें, सभी पेपर जो मैं बता रहा हूँ पूरे कर लें। ठीक है, तो सभी जिलों से मैंने कॉन्टैक्ट बना रखा है, तो सभी जिलों से क्वेश्चन जो है मैं इसमें बता रहा हूँ। ठीक है, तो देख सकते हैं ये सभी प्रश्न है, चौदह का है। ठीक है, देखिए मैंने आपको नौ, दस, ग्यारह, बारह, तेरह यहाँ तक पूरे कंप्लीट करवा दिए थे। ठीक है, इसके आगे प्रश्न क्रमांक चौदह से आगे के तक के जितने प्रश्न हैं पूरे हमें उत्तर देखने हैं, तो चलिए हम देखते हैं पूरे यहाँ तक। ठीक है, तो देखिए प्रश्न क्रमांक चौदह क्या कर रहा है, इसमें कह रहा है निम्नलिखित आकृति में x और y का मान जो है हमें ज्ञात करने हैं। ठीक है, तो देख सकते हैं इस आकृति में x और y का मान ज्ञात करना है। ध्यान से देखिएगा, यहाँ पर पचास डिग्री का कोण है और x यहाँ पर हमें पता नहीं है, तो हमें पता है कि ये टोटल जो कोण बन रहा है यहाँ से यहाँ तक ये एक सौ अस्सी बन रहा है। ठीक है, और तो हम एक सौ अस्सी ऐसा लिखेंगे, हल लिखेंगे यहाँ पर। ठीक है, हल डाल लेना है आपको, और कैसे लिखना है पूरा मैं बता रहा हूँ प्रॉपर। ठीक है, तो देखिए कैसे लिखना है, आप सबको पता है x और जो पचास है वो क्या है, रैखिक युग्म है ये दोनों, तो हम लिखेंगे x प्लस पचास, ठीक है, पचास डिग्री बराबर हो जाएगा अपना एक सौ अस्सी, क्योंकि हमें पता है कि ये पूरा यहाँ से यहाँ तक एक सौ अस्सी होता है। कोई भी आप देख सकते हैं कि रेखा पर ये पूरा कोण ये पूरा एक सौ अस्सी डिग्री होता है। ठीक है, तो यहाँ पर टोटल बन रहा है तो एक सौ अस्सी हो जाएगा ये हमारा यहाँ, तो एक सौ अस्सी। ठीक है, यहाँ पर साइड में लिख सकते हैं रैखिक युग्म। ठीक है, रैखिक युग्म आपको लिख देना है। अब देखिए यहाँ पर हमारा x जो निकल के आ जाएगा एक सौ पचास में से एक सौ अस्सी में से पचास घटा देंगे तो अपना जो x निकल आएगा वो आ जाएगा तीस डिग्री। ठीक है, तीस डिग्री का जो है हमारा एक सौ तीस डिग्री आ जाएगा। ठीक है, तो एक सौ तीस डिग्री हमारा कितना आ जाएगा, ये x कोण आ जाएगा। साथ ही फिर लिखना है, साथ ही हमें जो y है, y देख सकते हैं, ये जो y है, ये जो y कोण है, अब हमें चूंकि पचास पता चल गया कि ये तो पचास मतलब ये पूरा हमारा एक सौ तीस, ये x वाला एक सौ तीस है, तो देखिए ये जो कोण है यहाँ का और ये जो कोण है, ये दोनों क्या हैं, ये शीर्षाभिमुख कोण हैं, तो इसलिए x का जो मान होगा वही y का मान होगा। ठीक है, तो यहाँ पर साथ ही लिख देंगे y बराबर कितना होगा, एक सौ तीस हो जाएगा, क्योंकि ये दोनों क्या है, x और y क्या है, ये x और ये y ये शीर्षाभिमुख कोण है, तो शीर्षाभिमुख कोण जो है एक से होते हैं। ठीक है, शीर्षाभिमुख कोण, ठीक है ना, ऐसे ही आपको करना है। अब ये तो हमारे हो गए, तो इसलिए कोण एक्स जो हो जाएगा बराबर हो जाएगा कोण वाई के, ठीक है। तो ये हमने लिख दिया, ठीक है। तो इस प्रकार से आप कर सकते हैं, ठीक है, एक्स और वाई के मान निकाल सकते हैं। तो एक्स कितना हो जाएगा हमारा, एक बार और लिख दीजिए, कोण एक्स बराबर हो जाएगा हमारा 130 डिग्री और कोण वाई बराबर हो जाएगा हमारा 130 डिग्री, दोनों ही बराबर हैं, ये आंसर हमारे हो जाएंगे, ठीक है। तो यही हमें दर्शाना है, हो गया अपना, ठीक है। अगला प्रश्न देखते हैं। इसमें देखिए अगला प्रश्न अथवा वाला दिया है, दी गई आकृति में पी क्यू आर की भुजाओं पी क्यू और आर क्यू को क्रमशः बिंदु एस व टी तक बढ़ाया गया है। यदि कोण एस पी आर, एस पी आर यानी कि ये यहाँ पर कोण बन रहा है एस पी आर, ये 135 है, ये तो 135 दिया है, और कोण पी क्यू टी, पी क्यू मतलब पी क्यू टी ये वाला, ये वाला जो कोण इसमें बता रहा है ये 110 है, ठीक है, ये वाला, ये बाहर वाला 110 है। तो कोण पी आर क्यू ये वाला ज्ञात करना है, पी आर क्यू मतलब ये वाला जो कोण है ये हमें पता नहीं है, ये वाला ज्ञात करना है, ठीक है। इसको कैसे करेंगे तो चलिए इसको हम देख लेते हैं, हल डाल लेंगे आप प्रश्न क्रमांक, ठीक है। ये कौन सा इसका अथवा वाला है, अथवा जर, जरूरी इसलिए है तो इसलिए है क्योंकि पता नहीं कौन से ज़िले में आपका आ जाए, ठीक है, इसलिए आपको ज़रूरी है अथवा सहित करना। तो प्रश्न 14 का है, ठीक है, अथवा वाला है, अथवा इसको डालेंगे हल, लिखेंगे आप, देखिए कैसे लिखना है इसका अथवा वाला हमें ये रहा है इसका, ठीक है, इसका देखिए, हाँ देखिए यहाँ पर आप लिखेंगे, पहले तो आपको लिखना है ये कि हमें क्या क्या दिया है, ठीक है, हमें पहले ये दिया है, हल लिखेंगे यहाँ पर, ठीक है, हल लिखेंगे। और फिर देखिए यहाँ पर इस आकृति में आपको देखते चलना है कोण क्यू पी आर, कोण क्यू पी आर, देखिए क्यू पी आर, ठीक है, ये क्या है हमारा, ठीक है, ये क्यू पी आर लिखेंगे, क्यू पी आर ये वाला इतना, ठीक है, क्यू पी आर प्लस में कोण एस आर पी बराबर है 180, ठीक है, क्योंकि देखिए क्यू पी आर और एस आर पी जी है, ये टोटल मिलकर यहाँ से यहाँ तक बना रहा है, और यहाँ से यहाँ तक कितना होता है पूरा, किसी भी रेखा पर आप ऐसा कोण खींचिए 180 होता है, ठीक है, तो इसलिए 180 है। और हमें जो पता है कि ये हमारा एस पी आर कितना है, एस पी आर जो है हमारा 135 दिया है, इसमें दिया ही है आकृति में, तो 135 रख देंगे यहाँ पर। तो कोण क्यू पी आर प्लस के 135 बराबर में 180, ठीक है। अब इसमें से ये हमें निकालना है, तो ये हमारा निकल आएगा कोण क्यू पी आर बराबर, इसको में से घटा देंगे 180 में से, क्योंकि पक्षांतर कर देंगे हम, ठीक है। तो इतना निकलेगा हमारा, कितना निकलेगा, ये निकलेगा हमारा 45 डिग्री, ठीक है। तो कोण क्यू पी आर निकलेगा हमारा 45 डिग्री, ठीक है। तो ये जो कोण आ जाएगा क्यू पी आर, ये इतना हमारा 45 डिग्री आ चुका है अब, ठीक है, ये हमने निकाल लिया 45 डिग्री।
हमें तो ज्ञात करना है पी आर क्यू, हमें ज्ञात करना है ये वाला, तो ये तो अभी निकला नहीं है, तो कैसे निकालेंगे, चलिए इसको आगे देखते हैं हम। अब हम क्या करेंगे, हमारा ये निकल गया, ठीक है। अब हम लगा देंगे यहाँ पर बहिष्कोण प्रमेय। बहिष्कोण प्रमेय एक ऐसी होती है कि देखिए यहाँ पर जो बाहरी कोण है टी क्यू पी, ठीक है, टी कोण टी क्यू पी बराबर में होगा टी क्यू पी किसके बराबर होगा, त्रिभुज के अंतः जो दो कोण हैं, ठीक है, ये जो ये कोण बन रहा है और ये कोण, इनके बराबर होता है ये, ठीक है। तो अंदर के कोण है कोण Q Q P R, P R plus कोण P R Q, P R Q, ठीक है ना। तो ये तो हमें पता है कि कितना है, ये हमने निकाल लिया, पैंतालीस आया था हमारा, तो इतना हम इसकी जगह पर पैंतालीस लिख देंगे, प्लस में कोण पी आर क्यू लिख देंगे, क्योंकि ये हमें अभी पता नहीं है कि कितना है ये थीटा, ठीक है। तो अब हमें क्या करना है, तो हमें ये तो पता है टी क्यू पी, ये देखिए टी क्यू पी तो हमारा दिया है एक सौ दस है, ठीक है, तो एक सौ दस यहाँ पर रख देंगे। अब ये कैसे हो गया, ये ऐसे हो गया, ये बहिष्कोण प्रमेय होती है, ठीक है, बहिष्कोण प्रमेय होती है कि इसके जो बाहर के जो कोण हैं बहिष्कोण प्रमेय से, ठीक है, यहाँ पर लिख देना है आपको, क्योंकि ये जो बाहर के जो कोण हैं, मतलब ये बाहर का जो कोण है एक सौ दस किन किन के बराबर होगा, अंदर वाले ये दोनों कोण के बराबर होता है, जोड़ के बराबर होता है। तो जोड़ हमने कर दिया है। अब एक सौ पैंतालीस में से एक सौ दस को घटा देंगे इस तरफ ला के, तो हमारा जो कोण पी आर क्यू है जो है निकल आएगा, यही हमें निकालना था। और जो है आंसर हमारा पैंसठ डिग्री आंसर हो जाएगा, क्योंकि इसमें घटाएंगे तो पैंसठ ही बचेगा ना, पी आर क्यू, ठीक है। ये देख लीजिए यहाँ पर पी आर क्यू पैंसठ आ गया आपका, ठीक है, ये आपका आंसर हो गया, यही हमें निकालना था, ठीक है, क्योंकि देख सकते हैं यहाँ पर हमें निकालना था ना, पी आर क्यू ज्ञात कीजिए, ठीक है। अब प्रश्न पंद्रह देखते हैं। प्रश्न पंद्रह पूछ रहा है त्रिभुज ए बी सी में कोण ए समद्विभाजक ए डी भुजा बी सी पर लंब है, दर्शाइए कि ए बी बराबर ए सी है। दो नंबर का प्रश्न है, चलिए इसको भी हम देख लेते हैं, ठीक है। ये हमें मिल जाएगा, देखिए प्रश्न क्रमांक पंद्रह है और इसका देखिए आंसर मैं आपको देखिए इस गाइड में दिखा देता हूँ, क्योंकि इसको इस प्रकार से लिखना रहेगा, ठीक है, इस प्रकार से लिखना है। त्रिभुज ए बी सी तथा ए बी सी डी में डी बी बराबर डी सी है, डी बी डी सी के बराबर है, तो कोण A D B, A D B और ए डी सी ये तो बराबर होंगे ही, क्योंकि नब्बे डिग्री है, और फिर प्रत्येक नब्बे है, ए डी बराबर ए डी और ए डी बराबर तो ए डी है ही, उसमें कोई दिक्कत नहीं है, वनिष्ठ है। ऐसे यह सर्वांगसमता नियम, सर्वांगसमता नियम से लगा देंगे, उस प्रकार से यहाँ हमें दर्शाना था वो दर्शा देंगे, ठीक है। चलिए अगले अगला देखते हैं। दर्शाइए कि समबाहु त्रिभुज का प्रत्येक कोण साठ डिग्री का होता है, तो इसका दर्शा सकते हैं इस प्रकार से। देखिए ये आपका आंसर कर लेंगे आप, ठीक है।
चलिए हम देखते हैं अगला प्रश्न है, थोड़ा हमें जल्दी जल्दी करना होगा नहीं तो पूरा हो नहीं पाएगा इसमें, ठीक है। सोलह प्रश्न देखिए, चतुर्भुज के कोण तीन अनुपात पाँच अनुपात नौ अनुपात तेरह के अनुपात में है, चतुर्भुज के सभी कोण ज्ञात करना है, तो इसको कैसे करेंगे देखिए इसका आंसर हम देख लेते हैं। प्रश्न क्रमांक सोलह है, ठीक है, और इसको हम बहुत बहुत ही आसानी से कर सकते हैं क्योंकि हमें सब सभी कोणों का यदि पता है। देख सकते हैं कि माना कि कोण कोण क्या हो जाएगा, अनुपात में है तो हम तीन तीन एक्स अंश मान लेंगे, पाँच एक्स अंश, नौ एक्स अंश और तेरह एक्स, सबको जोड़ देंगे, ठीक है। और चतुर्भुज के कोणों का योग होता है तीन सौ साठ, सबको जोड़ने के बाद आएगा तीस एक्स, तीस एक्स बराबर तीन सौ साठ। अब तीस का भाग देंगे तीन सौ साठ में तो अपना बारह जो है एक्स का मान निकल आएगा, और हमें निकालने सभी कोण, तो बारह का गुणा हम करेंगे तीन में, मतलब तीन एक्स था ना ये, तो तीन एक्स था, क्योंकि हमने अभी माने थे जो कोण माने थे वो कितने माने थे, तीन एक्स माना था एक, ठीक है, और पाँच एक्स माना था, ठीक है, और नौ एक्स माना था और तेरह एक्स माना था। तो एक्स की जगह पर जो हमारा बारह आया है वही हम रखते जाएंगे, तो तीन गुणा बारह तो ये छत्तीस हो जाएगा आंसर एक, तो पाँच गुणा बारह मतलब बारह पंजे साठ हो जाएगा, नौ गुणा बारह, ठीक है, तो एक सौ आठ हो जाएगा, ठीक है। इस प्रकार से करते जाना है आपको, ठीक है। और फिर ये हमारा अंतिम है तेरह गुणे बारह, तो ये हो जाएगा हमारा एक सौ छप्पन, ठीक है। तो ये सभी कोण आपके आंसर हो जाएंगे और इसमें आप इस प्रकार से लिख सकते हैं, ठीक है। चलिए देखते हैं अगला प्रश्न देखते हैं। यदि किसी समांतर चतुर्भुज के विकर्ण बराबर तो दर्शाइए कि बस एक आयत है। तो यदि किसी समांतर, ये वाला क्वेश्चन यहाँ से आपको लिखना है, इसका आंसर इतना लिख लेंगे, फिर आपको इतना करना है यहाँ से, ठीक है। यदि नहीं बन रहा है तो इसको छोड़ दीजिए, केवल एक ही कर लीजिए आप ये वाला, ठीक है। उसके बाद देखिए किसी संख्या को, प्रश्न सत्रह है, किसी संख्या को बारह से भाग देने पर चौबीस भागफल चौबीस और शेषफल दो है, तो संख्या बताइए। तो हमें पता है, हम देखिए हल सत्रह करते हैं, सत्रह वाला, ठीक है। किसी संख्या को बारह से भाग देने पर, कोई संख्या है, मान लो वो संख्या एक्स है, हमने बारह से भाग दिया, ठीक है, उसमें तो चौबीस आ गया भागफल, और जो शेषफल हमारा जो कुछ आया वो दो आया, ठीक है। तो हमें वो संख्या मतलब एक्स को ज्ञात करना है, मतलब भाजक हमें ज्ञात करना है, भाज सॉरी भाज्य हमें ज्ञात करना है, ये भाज्य होता है, ठीक है, ये होता है भागफल, ठीक है, और ये होता है भाज्य, भाजक, ठीक है। हम सूत्र लगा देंगे भाज्य बराबर भाजक गुणा भागफल प्लस शेषफल, ठीक है। तो भाजक कितना है हमारा, भाजक हमारा कितना है, भाजक हमें पता नहीं है, अच्छा पता है ना, बारह है, बारह है, भागफल अपना चौबीस दिया है, उसमें दिया ही है, और शेषफल भी दो दिया है अपना, ठीक है, तो दो, और इसका गुणा करेंगे बारह चौके अड़तालीस, ठीक है, चार कैरी में आ जाएगा, बारह दूनी चौबीस और चार पच्चीस छब्बीस सत्ताईस अट्ठाईस, ठीक है, प्लस दो, दो आठ दो दस का शून्य आ जाएगा, एक दो सौ नब्बे आपका आ जाएगा आंसर, ठीक है। तो किसी संख्या को बारह से भाग देने पर चौबीस भागफल आएगा और दो शेषफल आएगा। आप देखे भी देख सकते हैं, दो सौ नब्बे में आप बारह का भाग देंगे तो बारह दूनी चौबीस आ जाएगा, नौ में से चार गया पाँच और बारह चौके अड़तालीस, फिर आपका दो शेषफल रहेगा जाएगा, तो इस प्रकार से दो सौ नब्बे आपका आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो इतना आपको लिखना है इसमें। इसका अथवा वाला देख लेते हैं। शीला ने एक बैंक को चौदह हज़ार चार सौ रुपये प्रति माह बराबर किस्तों में बारह माह तक अदा किए, उसकी एक माह की किस्त कितने रुपए की थी? तो अठारहवा प्रश्न मतलब सत्रह का अथवा देख लीजिए, सत्रह अथवा देखिए एक बैंक को चौदह हज़ार चार सौ उसने प्रति माह दिए, ठीक है। तो एक किस्त की कीमत बतानी है, एक किस्त की कीमत, एक किस्त की कीमत कितनी हो जाएगी, चौदह हज़ार चार सौ बटे कर देना है अपन को बारह, तो हमारी एक किस्त निकल आएगी। बारह से भाग देंगे तो बारह, क्योंकि एक सौ चवालीस का वर्ग होता है, इसलिए दो जीरो बराबर, मतलब बारह सौ की उसने एक किस्त दी थी, ठीक है। तो इसके आंसर हमारा बारह सौ हो जाएगा, इस प्रकार से करना है, ठीक है। अगला प्रश्न देख लेते हैं, अठारहवां है, तीन बटे पाँच चार बटे पाँच के बीच तीन परिमेय संख्या ज्ञात करना है। तो चलिए इसका सिंपल सा है, बहुत ही सिंपल है, ये बहुत ज़्यादा पूछा जाता है, ठीक है। चलिए इसको हम सॉल्व कर लेते हैं। प्रश्न क्रमांक अठारह है, ठीक है। अठारह का हल लिखेंगे आप, तीन बटे पाँच और चार बटे पाँच के बीच तीन परिमेय संख्या निकालनी है हमें, ठीक है। तीन बटे पाँच और चार बटे पाँच के बीच तीन परिमेय संख्याएं, ठीक है। तीन निकाल ली है, इसका मतलब है कि हमें इसके अंश और हर में चार से गुणा करना होगा। जितनी हमें संख्या निकाल ली है तो उससे एक अधिक, ठीक है, एक अधिक कितना हो जाएगा चार, उससे एक अधिक का इसके अंश और हर में गुणा करेंगे तो पहली हमारी तीन बटे पाँच है, तो पहली हम लिख लेंगे संख्या तीन बटे पाँच, इसमें गुणा करेंगे जो हमने तीन और एक चार, मतलब इससे एक अधिक जितनी निकालनी है उससे एक अधिक, हमें तीन निकालनी है, तीन से एक अधिक मतलब चार होता है, तो चार का हम इसमें देखिए ऊपर नीचे गुणा कर देंगे तो कितना आ जाएगा, तीन चौके बारह और पाँच चौके बीस आ जाएगा। और दूसरी संख्या लेंगे चार बटे पाँच लेंगे, इसमें भी हमें चार से ऊपर नीचे गुणा कर देना है आंसर में, तो चार चौके सोलह आ जाएगा और चार पंचे बीस आ जाएगा। अब हमारे जो बारह बटे बीस सोलह बटे बीस है, इनके बीच हम आसानी से निकाल सकते हैं। कितनी संख्या निकालनी है हमें, तीन निकालनी है, ठीक है। तो बारह के बाद आएगी तेरह बटे बीस, ठीक है, और चौदह बटे बीस और साथ ही पंद्रह बटे बीस, ठीक है। तो ये तीनों ही आपकी हो जाएंगी परिमेय संख्याएं, ठीक है। तो इसका आंसर हो जाएगा हमारा तीन परिमेय संख्या कितनी हो जाएंगी संख्याएं, ठीक है। मैं राइटिंग पर उतना ध्यान नहीं दे रहा हूँ, जल्दी जल्दी लिख रहा हूँ, आप लोग अच्छे से लिखिए पेपर में, ठीक है। चौदह बटे बीस और पंद्रह बटे बीस, ये आंसर हो जाएगा, ठीक है, इस प्रकार से। अब देखिए हमारा उन्नीसवां प्रश्न, निम्नलिखित बहुपदों के लिए ज्ञात कीजिए। इसके लिए क्या ज्ञात करना है, पी एक्स है तो यहाँ पर आपको पी नॉट ज्ञात करना है, ठीक है, पी नॉट यानी पी जीरो ज्ञात करना है, ठीक है। तो इसके लिए पी जीरो ज्ञात करना है, तो पी जीरो है, पी वन है, कोई भी आपसे पूछे तो करना कैसे है वो बता देता हूँ मैं। देखिए यहाँ पर उन्नीसवां प्रश्न है, यहाँ पर x की जगह पर जीरो रखना है, तो मतलब x की जगह पर यहाँ पर जीरो करोगे तो पूरे में हो जाएगा जीरो, जहाँ जहाँ x है उसकी चाहे घात कोई भी हो सब जगह जीरो हो जाएगा, ठीक है। तो हम निकालेंगे हल उन्नीसवां प्रश्न, ठीक है, उन्नीस का हल देखते हैं। पहला हमने लिखा पी एक्स बराबर, पी एक्स बराबर लिख लिया दो एक्स की घात तीन प्लस तीन एक्स की घात दो प्लस चार एक्स माइनस पाँच। हमें पी की घात यहाँ पर क्या करना है, जीरो करना है, तो यहाँ पर पी जीरो करेंगे हम तो क्या आ जाएगा हमारा दो एस की घात, मतलब एक्स तो हम जीरो रखेंगे, जीरो की घात तीन प्लस तीन, यहाँ पर भी जीरो की घात दो प्लस चार, यहाँ पर एक्स की यहाँ पर जीरो माइनस पाँच, तो दो गुणा जीरो का मतलब जीरो प्लस तीन, जीरो का मतलब जीरो प्लस चार गुणा जीरो माइनस पाँच, तो ये तो सब जीरो हो जाएगा। दो का गुणा किसी भी संख्या में जीरो का गुणा हो जीरो ही होता है, ठीक है, केवल माइनस पाँच बचा हमारा, तो माइनस पाँच आंसर इसका हो जाएगा पी नॉट का, पहले वाले का, ठीक है। इसी प्रकार से दूसरा और तीसरा आप स्वयं कर लीजिएगा क्योंकि आप फिर बन जाएंगे, ठीक है। अगला देखिए इसका अथवा है पी एक्स आपको दिया है तीन एक्स की घात चार माइनस चार एक्स की घात तीन माइनस तीन एक्स माइनस एक को एक्स माइनस एक से भाग देने पर शेषफल ज्ञात करना है, ठीक है। तो उन्नीसवां देख लीजिए, प्रश्न उन्नीस है, इसको कैसे हल करना है। तीन एक्स की घात चार लिखेंगे, माइनस चार एक्स की घात तीन लिखेंगे, माइनस तीन एक्स लिखेंगे, माइनस एक लिखेंगे, भाग दे देंगे अपन एक्स माइनस एक से। तो पहले तो हम लिखाएंगे यहाँ पर तीन एक्स की घात तीन, तभी तो इसमें मतलब इसके बराबर होगा, तो तीन का गुणा करेंगे इसमें तो तीन एक्स की घात, ये अब तीन घात है, एक इसमें है तो चार हो जाएगी, ठीक है। और फिर इससे होगा, इस एक माइनस से होगा तो इसका गुणा करेंगे तीन एकम तीन और माइनस तीन एक्स की घात तीन हो जाएगा। यहाँ पर चिन्ह बदल देंगे तो ये कट जाएगा, यहाँ पर बचेगा ये माइनस का एक्स की घात तीन, क्योंकि चार में से तीन जाएगा तो एक बचेगा, लेकिन चिन्ह बड़ी संख्या चार है तो इसलिए माइनस माइनस तीन एक्स इसको उतार लेंगे ज्यों का त्यों, और माइनस एक को भी उतार लेंगे, ठीक है। अब हमें क्या चाहिए यहाँ पर, यहाँ पर हमें एक्स तो है लेकिन अभी दो एक्स और चाहिए, और वो भी माइनस में चाहिए, तो माइनस एक्स दो मतलब एक्स की घात दो गुणा करेंगे तो माइनस एक्स की घात तीन आ जाएगा, फिर गुणा करेंगे तो minus x minus minus plus x square हो जाएगा, ठीक है। बाकी अभी हम आगे लिखेंगे नहीं, ठीक है, बाकी ज्यों का त्यों लिखेंगे क्योंकि ये हमने ये हमें इसके बराबर तो आ नहीं रहा है, तो इसलिए हम इसके चिन्ह बदल देंगे, माइनस कर देंगे, इसको कट जाएगा, ये हमारा कितना आ जाएगा प्लस का एक्स स्क्वायर माइनस का थ्री एक्स माइनस एक, फिर हम प्लस में कर लेंगे यहाँ पर एक्स, अब एक्स से एक्स करेंगे मतलब एक्स स्क्वायर हो जाएगा ये, और इसका माइनस माइनस एक्स हो जाएगा, चिन्ह बदल देंगे, ठीक है, तो ये कट जाएगा, ये कितना हो जाएगा माइनस दो एक्स हो जाएगा और माइनस एक। तो इस प्रकार से टोटल हमारा आंसर हो जाएगा। यदि अपन और ले लें, एक को ले लें, ठीक है, माइनस, अच्छा दो को ले लेते हैं और वो भी माइनस का लेना पड़ेगा हमें, ठीक है। तो माइनस का दो ले लिया हमने, दो से इसमें होगा तो माइनस दो एक्स और माइनस माइनस प्लस का हो जाएगा ये, ठीक है, और दो, तो ये चिन्ह बदल देंगे, कट जाएगा, ठीक है, ये माइनस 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 तीन, तो माइनस तीन जो है इसका शेषफल आएगा, ठीक है। यहाँ पर देख सकते हैं, अरे आपको दिखाई नहीं होगा, कोई दिक्कत नहीं, यहाँ से आप पूरा देख लीजिए, माइनस तीन जो है इसका शेषफल आ जाएगा, ठीक है, ये हमारा आंसर हो जाएगा माइनस तीन। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। सोलह की घात तीन बटे चार का मान ज्ञात करना है, ठीक है। तो बीसवां प्रश्न देख लेते हैं, बहुत ही सिंपल सा है, ठीक है। ये सभी प्रश्न हैं छोटे छोटे हैं लेकिन पूछे जाते हैं, ठीक है। सोलहवां प्रश्न है, सोलह की मतलब बीसवां प्रश्न है, प्रश्न बीस, ठीक है। मैं आपको कंप्लीट करा रहा हूँ, काफ़ी ज़्यादा वीडियो लंबा हो चुका है, फिर भी मैं जानता हूँ कि आप लोगों के लिए बहुत ज़रूरी है, इसलिए मैं पूरा करा रहा हूँ। और रात के अभी कम से कम ग्यारह बज चुके हैं, मैं सॉल्व कर रहा हूँ आपके लिए, इसलिए वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर देना, ठीक है। देख सकते हैं सोलह की घात तीन बटे चार है मतलब, ठीक है। तो सोलह को हम कैसे लिख सकते हैं, दो की घात चार के रूप में लिख सकते हैं, क्योंकि सोलह के गुणनखंड करते हैं तो दो आठ सोलह, दो चौके आठ, दो दूनी चार, दो एकम दो, तो दो की घात चार आ गया ना। और उसके ऊपर है हमारी तीन बटे चार, ठीक है। तो दो की घात चार, अब देखिए गुणे गुणा हो जाएगा इनका तीन बटे चार। अब जो चार से चार कट जाएगा तो दो की घात केवल तीन ही बचेगी, ठीक है। तो दो नहीं चार दो नहीं आठ, तो आठ आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो बीसवा इस प्रकार से कर सकते हैं। प्रश्न बीस का अथवा देख लेते हैं। अथवा कह रहा है कि एक सौ पच्चीस की घात एक बटे तीन है, तो एक सौ पच्चीस को हम कैसे लिख सकते हैं, पाँच गुणे पाँच गुणे पाँच, पचम पच्चीस पच्चीस एक सौ पच्चीस, तो पाँच की घात तीन लिख सकते हैं। इसके ऊपर एक बटे तीन है, फिर वही प्रोसेस है, बस तीन का गुणा करने कट जाएगा, पाँच आंसर आ जाएगा, ठीक है। इस प्रकार से करना है। अब देखिए पाँच सौ छिहत्तर किताबों को डिब्बों में पैक करना है। अगर एक डिब्बे में चौबीस किताबें आती हैं तो कितने डिब्बों की ज़रूरत होगी, तो क्या करना है प्रश्न का इसमें सिंपल सा आप लोग स्वयं भी कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। इक्कीस है, आपको पाँच सौ छिहत्तर में भाग देना है इक्कीस का, ठीक है। इक्कीस दो बयालीस, इक्कीस तिरसठ, तो दो बार जाएगा, ठीक है। पाँच यहाँ पर एक बचेगा, अब बस यहाँ पर गुणा कर दीजिए, आठ छः बार करेंगे, छः गम छः, छः दूनी बारह, ठीक है, सात एकम अच्छा सात बार भी चलेगा, आठ एकम आठ, आठ सोलह ज़्यादा हो जाएगा, अच्छा सात बार चले जाएगा, ठीक है। अच्छा चौबीस है, मैंने इक्कीस कर दिया, चलिए फिर से कर लेते हैं। यहाँ पर चौबीस है ना, मैंने इक्कीस कर दिया, गलती हो गई, चौबीस है, ठीक है। तो पाँच सौ छिहत्तर भागे चौबीस करना है हमें, ठीक है। तो चौबीस दूनी अड़तालीस होते हैं, चौबीस तीन बहत्तर होते हैं, तो दो बार चले जाएगा, ठीक है। सत्रह में से आठ जाएगी नौ, हासिल आएगी कुछ नहीं बचेगा, चौबीस चौके छियानवे हो जाएगा, ठीक है।
तो हमारा चौबीस आ जाएगा। हमें कितने डब्बों की ज़रूरत होगी, चौबीस डब्बे, ठीक है। तो चौबीस डब्बे इस प्रकार से आंसर इसका हो जाएगा, ठीक है। अगला प्रश्न देखते हैं, राम को नौवीं की वार्षिक परीक्षा में छः सौ में से चार सौ अस्सी प्राप्त हुए, तो उसके कितने प्रतिशत बने। तो सिंपल सा मैं बता दूँ प्रश्न इक्कीस का, ठीक है। प्रश्न इक्कीस क्या कह रहा है कि छः सौ में से चार सौ अस्सी प्राप्त हुए, तो छः सौ में से घटाएंगे अपन चार सौ अस्सी, कुछ नहीं घटाना नहीं है, चलिए ऐसा लिखते हैं, डायरेक्ट प्रतिशत बनाना है। प्रतिशत बराबर क्या होता है, अर्जित अंक, अर्जित अंक कितने हैं उसके, चार सौ अस्सी, अर्जित अंक गुणे सौ बटे कितना है पूर्णांक, पूर्णांक कितना है छः सौ, बस काट देंगे, छः आठ अड़तालीस, अस्सी परसेंट उसका बना है, ठीक है, अस्सी परसेंट आंसर हो जाएगा। बाईसवां प्रश्न देख लीजिए, प्रश्न बाईस है, सोनू ने पाप सोनू के पापा ने एक आयताकार खेत, आयताकार खेत मतलब इस प्रकार से होता है, ठीक है, आयताकार खेत के चारों ओर दो सौ चालीस मीटर तार की बाड़ लगाई, यदि खेत की लंबाई अस्सी मीटर हो, अरे लाइट चली गई, चलिए देखते हैं इसमें क्या है कि दो सौ चालीस मीटर आयताकार के खेत के चारों मतलब ये पूरा है उसने दो सौ चालीस मीटर है इसकी, ठीक है, बाड़ की मतलब लगाई। खेत की लंबाई अस्सी है, लंबाई उसने दे दी है कि लंबाई है अपनी कितनी अस्सी, तो चौड़ाई ज्ञात करनी है। तो देखिए यदि इसकी हमें पूरी ये पता है, ठीक है, तो ये हमारा क्या होता है, आयत का परिमाप होता है, ठीक है, ये पूरा होता है, ठीक है, ये परिमाप होता है, ठीक है। अच्छा, तो पूरा परिमाप होता है, तो परिमाप बराबर क्या होता है आयत का, दो गुणा लंबाई धन चौड़ाई होता है, दो गुणा लंबाई धन चौड़ाई होता है, ठीक है। तो दो गुणा लंबाई कितनी है तो पता है अस्सी है, लेकिन चौड़ाई हमें पता नहीं है, ठीक है, चौड़ाई निकाल ली है, परिमाप कितनी है, परिमाप तो दो सौ चालीस दे रखा है पेपर में, ठीक है। तो अब हम क्या करेंगे, दो को इस तरफ भेज देंगे तो दो सौ चालीस के बटे में दो आ जाएगा, ठीक है। अच्छा पहले हम गुणा कर लेते हैं इसका, ठीक है, दो को गुणा करेंगे तो एक सौ साठ हो जाएगा, प्लस करेंगे दो गुणा चौड़ाई हो जाएगा, ठीक है। अब इसको हम क्या करेंगे, एक सौ साठ को इस तरफ भेज देंगे तो घटा देंगे, दो सौ चालीस माइनस एक सौ साठ हो जाएगा, बराबर में दो गुणा चौड़ाई रहेगा, ठीक है। तो यहाँ पर बचेगा कितना, जीरो, चौदह में से छः गई, आठ बचेगा, हासिल आएगी एक, यहाँ पर कुछ नहीं बचेगा, दो गुणा चौड़ाई बचेगा, ठीक है। अब दो से काट देंगे अस्सी को तो चालीस हमारी जो है चौड़ाई आ जाएगी इस खेत की, ठीक है। बस चालीस आंसर आपको कर देना है, इस प्रकार से हो जाएगा, ठीक है। अगला प्रश्न भी है इसी प्रकार से है, इसको भी चलिए जल्दी से देख लेते हैं, फिर वीडियो हम समाप्त करेंगे। देखिए एक खेत जिसकी लंबाई एक सौ पचास मीटर है, इससे एक सौ पचास मीटर है, चौड़ाई सौ है, तो लंबाई एक सौ पचास है, चौड़ाई सौ है, तीस वर्गाकार की कितनी क्यारियाँ बनाई जा सकती हैं। तो पहले हम क्या करेंगे, इसका लंबाई गुणा चौड़ाई से क्या निकाल लेंगे, इसका क्षेत्रफल, तो एक सौ पचास गुणा सौ कितना आ जाएगा, पंद्रह, तीन जीरो एक दो तीन, पंद्रह हज़ार वर्ग मीटर आ जाएगा इसका, ठीक है।
ये क्षेत्रफल आ जाएगा। अब तीस वर्ग मीटर की कितनी क्यारियाँ बनाई जा सकती हैं, तो इसका तीस से भाग दे देंगे, ठीक है, तो तीन पाँच पंद्रह, पाँच सौ क्यारियाँ आंसर हो जाएगा, तो पाँच सौ क्यारियाँ, ठीक है, ये आपका इसका भी हो जाएगा। चलिए तेईसवां प्रश्न है, अंतिम प्रश्न है, इसको आप लोग स्वयं करेंगे, यदि नहीं बनता है तो मैं आपको अंत में एक वीडियो बना दूंगा, उसको मैं बता दूंगा। चलिए मिलते हैं अब नेक्स्ट वीडियो में। सब्सक्राइब जरूर करना क्योंकि काफ़ी ज़्यादा वीडियो लंबा हो गया और इसको बनाने में मुझे बहुत मेहनत लगी है। सब्सक्राइब करना, साथ ही टेलीग्राम पर भी ज्वाइन जरूर हो जाना।